मैं आप सब पूछना चाती हूँ कि में 13 को जो इंसिडेंट्स हुए थे उसके बारे में अगर आप बताएं कि क्या हुआ था उस दिन मैं 13 माई को सुभा 9 बजे के करीब अर्विन किज्रिवाल जी से मिलने उनके आवास पे गई थी मुझे वहाँ पे स्टाफ ने ड्रॉइंग रूम में बिटवाया और बताया कि अर्विन जी घर पे हैं और वो मुझे से मिलने आ रहे हैं फिर दूसरी बार एक और स्टाफ आया उसने भी मुझे यही बात बोली और मैं वहाँ बैठी वी थी अराम से बैठी वी थी इतने में बिभव कुमार जो कि उनके पियस थे वो वहाँ पे धन धनाते वे आते हैं ये एंटरड फ्रम दे डॉर और वो चिलाने लगते हैं और गालियां दे रहे थे और उन्होंने मुझे बोला कि तिरी आउकात क्या है, तिरी हिम्मत कैसे हुई, हमें मना कर दे, तेरे को तो हम सबक सिखाएंगे, नीच औरत, पता नहीं क्या-क्या बोल रहे थे वो और उस समय मैं बहुत सक्पका गई, और मैंने उनको बोला भी कि भई क्या हो गया, मतलब अर्विन जी आ रहे हैं, क्या हो क्या गया, तो इतना मैंने बोला और इतने में उन्होंने हाथ छोड़ दिया, उन्होंने मुझे साथ आठ थपड, पूरी जोड से मारे, मैं सोफे पे बैठी थी, वो सामने खड़े थे, वो मारे ही जा रहे थे, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आया, क्या हुआ, इतने में मैंने अपने आपको बचाने के लिए, अपने पैर से उनको पुश करने की कोशिश करी, तो जब मैंने उन्होंने मेरा पैर पकड़ लिया, और मुझे न मदद मांगती रही और मैंने उन्हें इतनी बार बोला कि मेरे पीरियड्स चल रहे हैं मुझे छोड़ दो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है उसके बावजूद वो आदमी नहीं माना वो अकेला था कमरे में? जी उस वक्त वो अकेले थे उस कमरे में और जब मैंने तुरंत 112 नंबर पे कॉल करी मैंने पुलिस को क्राइम रिपोर्ट करा जब मैं कॉल कर रही थी तो उसने मुझे देखा और उसने मुझे बोला कि मैं तुम कुछ कर लो हमारा कुछ नहीं बिगाड सकती और तुमको तो मार के गड़वा देंगे हड़ी पसली एक कर देंगे पर मैंने उसकी सुनी नहीं और मैंने कॉल कर दिया जैसे ही उसने रिलाइज किया कि मैंने कॉल कर दिया है वो तुरंत भागा भागा बाहर गया और सिक्योरिटी जो गेट पे खड़ी होती है उनको बुला के लेकर आया जब सिक्योरिटी अंदर आई तो मैंने उन्हें बताया मैं बहुत ज़ादा एजिटेटेट थी और मैं उन्हें चीक चीक के बता रही थी कि मेरे साथ क्या हुआ मैंने उन्हें बताया कि बिभव ने कैसे लातों से घूसों से थपडों से मेरी पिटाई करी है और यहीं बैटके यहीं पे मेरी पिटाई हुई है तो उन्हें बोला क्योंकि बिभव ने मेरे सामने उनको बोला था कि इसको बाहर भेंको तो मैं उनको बोलती रही उन्हें मेरे को समझाना शुरू करा कि नहीं बाहर निकलिए मैंने उन्हें बताया कि मैंने 112 नंबर पे call कर दिये पुलिस को आने दो ये crime scene है यहाँ पे मेरे साथ इतनी बड़ा हाथसा हुआ है मैं member of parliament हूँ मैं former Delhi Commission for Women chairperson हूँ आप रुकिये आप बस पुलिस को आने दीजे एक बार पुलिस आ जाए कि यहाँ पे मैं फिर उसके बाद जाओंगी क्योंकि मैं को यह डर था कि मैं यहाँ से चली गई तो यह tamper कर देंगे पूरा जो भी evidence है तो इसलिए मैं उनसे बार बार आर्ग्यू कर रही थी यह argument कम से कम आठ से दस मिनट चला होगा और उसमें पूरा टाइम मैं देख रही थी बिभाव मुस्कुर आते वे वीडियो बना रहा था जब end में मुझसे मैं बिल्कुल अपना आपा खो गई कि एक तो मेरे को इतनी बुरी तरीके से पीट दिया गया उपर से वो वहाँ पे आकर मुझे ही बोल रहे हैं कि आप बाहर जाओ बिभाव से कोई पूछ भी नहीं रहा कि भई तुमने क्यों मारा कैसे मारा ऐसे कैसे हो गया तब मैं अपना आपाख होया और मेरे मुझसे कुछ अपशब निकले जो बाद में हमने देख एक बस 50 सेकंड की क्लिप डॉक्टर करके एडिट करके उसमें से भी काट पीटके उसको टीवी चानल्स को दिया गया इनके द्वारा और वो चलाई गई और बाद में जब पता चला तो पुलिस का मैंने मीडिया के द्वारा ही एक स्टेटमेंट सुना कि किस तरीके से ये जो वीडियो है इसका सोर्स पूरी तरीके से फॉर्माट कर दिया गया है अगर वो 10 मिनट की वीडियो जो मैं चीक चीक के बता रही हूं कि मेरे को कहा मारा कैसे मारा मेरा हाल जो अगर देख ले कोई तो वो बिलकुल बात clear हो जाएगी तो evidence के साथ भी So according to what you're saying दो videos है, एक तो CCTV video है, जिसमें पूरा sequence है, जो अभी तक release नहीं हुआ through the CM's resonance, और दूसरा, जो विभव जी ने खुद video बनाया है, वो भी है दो video sources है अभी जी, बिलकुल दो video sources है और ये जो second video है, मैं इसी का बता रही हूँ आपको, कि वो video actually पूरी video है, वो 8-9-10 minute की video है, तो जब वो आपको मार रहे थे, वो video ले रहे थे? नहीं जब मैं वापस आके बैठी, जब मैं सोफे पे दुबारा आके बैठी है, मैंने 112 नंबर कॉल करा, ये बाहर गया, ये security वालों को वो video लेना शुरू करा है, जब मुझे मार पिटाई कर रहे थे, तो वो अकिला था कमरे में, तो वो video कैसे ले सकता है? तो जब ये मार पिटाई हो रही थी you were obviously screaming, कोई ऐसे silently तो नहीं मार खा सकता, तो जब वो आपको मार रहे थे, and it is, I mean according to what you have said it is quite gross he, आपने कहा 7-8 बारी he kicked you on the chest stomach, pelvis और आपके periods चल रहे थे, उद्वर he dragged you, your shirt was pulled up, as per this you were screaming for help घर में और कोई नहीं था आपके मताबिक? मुझे बताया गया था कि Arvind Keshriwal जी घर में है, और वो मुझसे मिलने आने वाले हैं, और मैं बहुत जोड़-जोड़ से चीक-चीक के help मांग रही थी लेकिन कोई मदद के ले नहीं आया स्वाती जी आप उनके घर कई बार जा चुके हैं क्या हर बारी आप appointment लेके जाते थे इस बारी शायद नहीं लेके गए क्या उस वज़े से नरास थे क्या हो सकता था उस दिन मैं appointment लेके तो hardly कभी गई हूँ जब-जब मैं घर गई हूँ तब तो मैंने कभी भी appointment ले लिया हाँ जरूर है कि अगर office जाते हैं क्योंकि उनकी meetings लगी भी होती है और बहुत एक protocol होता है तो अगर secretariat जाते हैं जब एक पार office पे के लिए official time लेके जाया जाता है लेकिन जब घर जाते हैं तो मैं ऐसी जाती हूँ यह यह कहते हैं कि मैं trespass कर रही थी मेरे पास कोई appointment नहीं था तो मैं यह जानना चाती हूँ कि अगर मैं trespass कर रही थी तो फिर तो gate पही रोकते थे फिर अंदर से अंदर तक मैं पहली बात कैसे चली गई और दूसरी बात जो यह कहना चाह रहे हैं कि मेरे पास कोई जी appointment ही नहीं था तो मैं तो हमेशा ऐसी गई हूँ मुझे हलका सा इल्म भी नहीं था कि अगर ऐसे मैं मतलब आज कुछ मेरे साथ होने वाला है और अगर उनको लगता है कि appointment लेना बहुत important है तो उसी वक्त वहीं पे मेरे को बोल देती कि बाहर चले जो मैं बाहर चली जाती मतलब आप appointment लेके नहीं आएगा कोई so called तो आप उसको पीट तोगे और वो भी उस इंसान को जो आज तक कभी आपके घर में appointment लेके आया ही नहीं मैं तो 20 साल से जानती हूँ वो हमारे घर आते हैं हम उनके घर जाते हैं तो ये तो बहुत अजीब बात है तो वोट यू थिंक कि जब आप you are asking for help आप मदद मांग रही थें तो ये है कि कोई मदद के लिए नहीं आया पुलिस अब इस बारे में investigate कर रही है कि क्या हुआ क्यों हुआ और किसके instructions पर मैं PT कही हूँ ये सारी चीजों पर अभी investigation चल रहा है और दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से cooperate कर रही हूँ तो इस वक्त अब इससे ज़ादा मैं क्या बोलूँ because it's a matter of investigation आप कह रही है किसी के instructions पर यानि कि खुद बखुद भिभव में इतनी जुरत नहीं होगी कि वो खुद पीटे is that what you're saying मैं ये नहीं कह रही हूँ मैं ये कह रही हूँ कि मेरे साथ बहुत बुरी तरीके से मार पिटाई हुई है अब बहुत सारे सवाल उठते हैं वो जो सवाल है कि कैसे पिटी क्यों पिटी बिभव ने अकेले मारा क्या किसी के instructions पर मारा ये सारी चीज़ें अब matter of investigation है दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से cooperate कर रही हूँ हाँ मैं ये भी है लेकिन मैं किसी को clean shit नहीं दे रही क्योंकि fact ये है कि मैं drawing room में थी अर्विन जी घर पे थे और मुझे बहुत बुरी तरीके से पीटा गया मैं चीक रही थी, चिला रही थी पर कोई आया नहीं ये भी fact है कि आज तक इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद मेरे पास अर्विन जी का कोई call नहीं आया और वो मुझे अभी तक नहीं मिले ये भी fact है कि इस पूरे प्रकरण में अर्विन जी उस आरोपी को पूरी तरीके से बचाते हुए दिख रहे है वो उसको लेके लखनाव घूम रहे है वो उसके लिए protest पे सडक पे उतरे इतना तो उन्होंने मनीश जी जब arrest हुए थे उनके लिए भी नहीं करा तो ये जो चल रहा है और पूरी तरीके से पूरी party में हर इंसान को instructions दिये गए है कि मेरा character assassinate करो मेरे victim shaming करो मुझे मतलब बुरी तरीके से torture करो तो ये मुझे जो दिख रहा है इसको लेकर मैं किसी को भी clean chat नहीं दे रही but definitely I want the Delhi police to investigate the matter in a very free and fair manner because बहुत बड़े बड़े लोग है and proper investigation होना चाहिए और उसके बाद जो भी सच है उसको सामने आना चाहिए क्या ऐसे हो सकता है कि ये वो घर इतना बड़ा है कि आप drawing room में आपको मारा जा रहा है और बाकी जो कमरे है अगर कोई उन कमरों में है तो उनको सुनाई नहीं दे रहा ऐसे हो सकता है क्योंकि आप जानती है आप गई हुई है उस घर में तो उस घर में जब मैं गई थी तो पहले मैं dining room के बाहर gate तक गई थी dining room का gate हमेशा खुला रहता है तो मैं वहीं पे थी drawing room और dining room बिलकुल आसपास है तो जो वो gate खुला वा था और मैं उस कमरे में drawing room में पिट रही थी तो अब ये दिल्ली पुलिस बताईगी कि मैं जब इतनी जोड से चीक चिला रही थी तो वहाँ पे जो लोग थे वो क्यों नहीं आए या उन तक आवाज नहीं गई मतलब बहुत अजीब बात है और एक बात बताईए कि अगर आवाज नहीं गई तो जब मुझे पुलिस से बाहर निकाला जा रहा है I'm a member of parliament I'm the former chairperson of the Delhi Commission for Women and on top of it मैं 2006 से इन लोगों के साथ काम कर रही हूं तो अगर मुझे बाहर निकाला जा रहा है तो तब तो कोई आता तो तब भी कोई नहीं आया How long have you known Bhibhav Ji? I know him since 2006 only Since 2006 क्या वो बहुत करीबी रिष्टा है उनका Arvind Ji के साथ? हाँ स्टार्टिंग में नहीं था लेकिन अब Arvind Kijhriwal Ji के सबसे बड़े राजदार और सबसे करीबी आदमी इस वक्त Bhibhav Kumar है वो कोई मामूली पिये नहीं है अगर आप उनका घर देखें तो उनका घर इतना आलिशान उनको घर दिया गया है इतना तो किसी मंतरी को भी दिल्ली में नहीं घर मिलावा है तो वो एक बहुत रसूकतार और बहुत पावरफुल आदमी है इस वक्त इस पूरी पार्टी में और पूरी पार्टी उनसे डरती है और उनके ओपर असॉल्ट का केस पहले भी हो रखा है तो ये सब बाते हैं डरती हैं? क्यों डरते हैं लोग? लोग डरते हैं उनका जो मतलब ऐसा एक पूरी पार्टी में मेसेज है कि अगर बिभाव नाराज हो गए आप से तो फिर आप खतम हो पार्टी में इस पार्टी में पहले भी वाइलेंस के इंसिदेंस हो चुके हैं रफश ट्रीटमेंट कुछ लोग openly कहते हैं कुछ लोग कहते हैं कि दबे पाउं चलना पड़ता है अर्विन जी के आसपास Is it a culture of violence which has been promoted right from the top कि आप क्या समानेंगे देखिए एक पार प्रशांत भूशन जी और शांती भूशन जी को भी इसी तरीके से एक मॉब के द्वारा धक्के मारके निकलवाया गया था हम सब ने देखा था कि अभी कुछ दिन पहले एक चीफ सेकरेटरी को भी ड्राइंग रूम में ही पीटने का एक बहुत गंभीर आरोप लगा था और तीसरा मेरे साथ ये इंसिडेंट हुआ है अभी तक मुझे कभी ऐसा लगा नहीं लेकिन जब मेरे साथ खुद हो गया है और मैं इतनी बुरी तरीके से पीटी गई हूँ तो अब मेरे पास अब क्या बोलने को बचा है फैक्ट तो यह है कि मेरे को बहुत बुरी तरीके से मारा है और अगर शायद इतना नहीं मारते तो मैं शायद वो कॉल क्यों करती मतलब What is my motive? I'm going to run the video आपको नहीं देखना हो तो आप नहीं देखें पर अपने वियूर्स के लिए I'm going to run it You don't need to look at it उसमें जो वीडियो में जो दिखता है It is not very clear about the room There's a shaky video जो release हुआ है अभी तक sources नहीं पता It was leaked to the media तो हम भी नहीं कह सकते ये किस ने release किया But it's obvious कि अगर CM के घर के अंदर का video है तो somebody close to the CM और close to the security personnel Have released this video अब इस video में जो हुआ है After this you make a call to the police पहले आप कहते हैं CM और बिभव ने पिटवाया So ये जो video है ये जब मैं पिट चुकी थी मैंने 112 के उपर call कर दी थी उसके बाद जब बिभव ने ये देखा कि ये 112 की call हो गई है उसके बाद वो भाग कर गया security वालों को gate से लेकर आया और जैसे ही security वाले घुसे हैं उसके बाद इसने वीडियो बनानी शुरू करी है पर मैं वो जो वीडियो है वो कम से कम 8 से 10 मिनट की वीडियो है जिसमें मैं security वालों को चीक चिला के बता रही हूँ कि मेरे को कैसे मारा गया है मुझे कहा कहा मारा गया है मुझे कैसे लातों घूसों से मारा गया है मैं security वालों को बता रही हूँ कि 112 नंबर पे मैंने call कर दी है और police को आने दीचे police एक बार आ जाएगी मैं यहां से चली जाओंगी because otherwise they will tamper with the evidence यह सारी चीजें मैं 8-10 मिनट तक पिटने के बाद चीक-चीक के बोल रही हूँ लेकिन security वाले क्योंकि वो तो विभाव ने उनको बोल दिया था कि इसको ठाके फेंक दो तो वो तो सुनी नहीं रहे थे मेरी बात end में जब मैं बिलकुल अपना आपा खो चुकी थी मुझे दिख रहा था कि वो मुस्कुरा के वीडियो बना रहा है फिर भी मैं अपना आपा खो चुकी थी तब मैंने जब अपशब्द बोले तो बस वो जो पूरा एक छोटा सा portion है बस उसको मीडिया में selectively leak किया हाँ दो चीज़ है एक तो आपका अपशब्द और दूसरा आपका फो जो आपने पुलीस को बताया जो अपशब्द वाली बात है दो वीडियोज है एक तो अपशब्द वाली और दूसरा जो आप चल के जा रही है जो आप चल के जा रही है उसमें जो आम आदमी पार्टी के कुछ लोग है वो उन्होंने प्रेस को बताया कि वो तो she's walking out normally वो ना तो उनके कपड़े फटे हुए है क्योंकि आपने का था आपका shirt उपर किया था and she's not limping क्योंकि आपने का था you were kicked तो वो limping नहीं है पर एक women there are two women in the video जो आपको escort करके बाहर लेके जाते हैं and आप point कर नहीं है towards somebody and there are two-three men who are standing around you and they are also just watching you तो वो कह रहे हैं कि अगर आपको इतनी बुरी तरह पीटा जाता again I'm very sorry I'm raising these issues because जो violence victims होते हैं it is very disturbing to see those visuals and to relive that incident so I'm extremely apologetic मैं आप से पूछ रही हूं but just so that this can be sorted out कि जब आप you have worked with several victims of violence इसलिए मैं आप से पूछ रही हूं क्या can somebody walk like this normally after being beaten so brutally Ma'am सबसे पहले मैं previous question पे एक clarification और देना चाहूंगी मैं जब अब शब्द बोल रही थी वो ही portion उन्हाने कट करके release करा है मैं सिर्फ यह जानना चाहती हूं कि विभव खुदी बैठके video बना रहे थे तो वो पूरी की पूरी video का है police ने media को यह information दी है कि जो इनके phone है यह format कर चुके है और वो video का अभी तक source भी पता नहीं चल रहा तो सिर्फ मेरा यह सवाल है कि अगर जो इनसान सही है और सामने वाला कुछ गलत कर रहा है और तुमारे पास इतनी important video भी है तो तुम उसको original police को क्यों नहीं दोगे अपने आपको बचाने के लिए तो एक मेरा यह सवाल है दूसरा आपने जो मुझसे बोला मैम मैंने दिली महिला आयोग में एक लाख सतर हजार से ज्यादा cases में सुनवाई करवाई है साथ हजार sexual assault survivors की हम लोगों ने counselling करी है दो लाख court cases से ज्यादा में हमने hearings करवाई है जब court में hearings हो रही थी sexual assault survivors की साल के कारेकाल में मैं हजारों survivors से मिली हूँ और हर तरीके के survivors से मिली हूँ domestic violence sexual assault हम लोगों ने धाई हजार से ज़ादा तो rescue operations करें जिन में से बहुत सारे operations मैंने lead करें और उन लड़कियों को sex traffickers के भी चुंगल से हम लोग निकाल के भाड़ लेकर आएं तो मेरा इतना काम है पर मैं जब भी किसी भी survivor से मिली एक चीज हर survivor के लिए common होती है जब वो अपनी आवाज उठाती है तो उसकी आवाज कोई नहीं सुनता पूरा समाज उसकी तरफ देखकर उंगली उठाता है कि जरूर इसी ने कुछ कलत करा होगा तो ये मेरी कहानी नहीं है ये पूरे देश में हर लड़की जो अपनी आवाज उठा देती है उसकी कहानी है मैं निर्भया की मम्मी से मिली थी और उन्हाने एक बात पूली थी जो मैं जिन्दिगी में कभी नी पूला सकती उन्हाने मुझे ये बोला था कि कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि अच्छा हुआ मेरी बेटी अब दुनिया में नहीं है क्योंकि जो इस देश में न्याय पानी की जिलत है न कम से कम वो तो उसको नी देखनी पड़ रही निर्भया से भी पूछा गया था कि तुम बस में क्यों गई आटो में क्यों नी गई रात में क्यों गई दिन में क्यों नी गई वो लड़का कौन था तो इस तरीके की जो victim shaming है तो मुझे एक बात बताईए, जब आपके साथ मार पिटाई होती है, तो आपका first reaction क्या होता है? You are very agitated. Obviously there is pain, but there is agitation which takes you over. There is a very high adrenaline also running through your body. आपको अगर कोई गोली भी मार दे, तब भी आप उठके भागते हो, क्योंकि आपको अपने आपको बचाना भी है और आपको नियाई भी पाना है. तो ये कहना, कि देखें इस CCTV footage में ये ऐसे चल रही है, पहली बात तो जहां तक दिल्ली पुलिस ने जो मीडिया में से बातचीत हुई है, उसमें तो मीडिया में ये चल रहा है कि CCTV footage तो अभी दिल्ली पुलिस के पास ही नहीं पहुँचे, तो क्या ये CCTV footage बिलकुल correct है, क्य जाता है, अरे fracture भी हो जाता है, तब भी इनसान दौड जाता है, और जब वो चोट सेटल करती है, और जब आप actually realize करते हो कि आपके साथ क्या हो गया, मतलब तब जाके वो दर्द उभर के आते हैं, तो ये कहना कि वो तेज चल रही थी, फिर बाद में वो देखो लिंप कर मुझे लगता है, इस से बुरी victim shaming क्या हो सकती है, दुख यस बात का है, कि दिल्ली की महिला मंत्री, ये कहती है, कि देखो, इसके तो कपडे नहीं फटे हैं, देखो, इसके तो सर नहीं फूटा, तो बस अब इसी की कसर रह गी थी, वो भी करवा देते हैं, and on top of it, मैंने क F.I.E.R. में कहा कि मेरा सर भट गया, जी मैं खूनम खून हो गई, exactly जो मेरे साथ हुआ है, word to word, बिल्कुल मैंने वही लिखा है, मैंने ना आगे लिखा, ना पीछे लिखा, और मैं अगर गलत हूँ, मैं बिल्कुल तयार हूँ, मेरा polygraph test, मैं चाहती हूँ, कि पुलिस करे उससे सब क्लियर हो जाएगा, मैं बिल्कुल चाहती हूँ कि पुलिस मेरा polygraph test कर ले, क्योंकि मैं इस आरोप के साथ कैसे जिन्दा रहूँ, जिस लड़की ने हमेशा और लड़कियों को हिम्मत दी लडने के लिए, आज उसी को तुमने पूरी दुनिया के सामने ऐसे तो मैं इसके साथ कैसे जिन्दा रहूँ, यह तो पूरे विमन्स मॉवम्मेंट के कॉज के लिए बहुत बड़ा धक्का है, तो मैं इसके साथ कैसे जिन्दा रहूँ, यह तो पूरे विमन्स मॉवम्मेंट के कॉज के लिए बहुत बड़ा धक्का है, तो मैं इसके साथ कै विभव ने अकेले पीटा Have you given a clean shit to Arvind Kejriwal की उन्होंने कुछ नी किया विभव ने अपने आप किया है Who did what? दिखें मैं किसी को भी clean shit नहीं दे रही सचाई तो ये है कि मेरे को Arvind Kejriwal जी के drawing room में बहुत बुरी तरीके से लातों और घूसों और थपड़ों से मारा गया है और ये बात M.L.C. में भी निकल कर आई है M.L.C. just for viewers medical legal case तो इतनी मेरे को 4 दिन बाद मेरी M.L.C. हुई उसमें भी मेरी injuries निकल कर आई है तो ऐसी situation में जब मुझे इतनी बुरी तरीके से पीटा जा रहा है और मैं चीख चिला के मदद के लिए मांग कर रही हूँ और मैं ड्रॉइंग रूम में ही हूँ और घर में और भी लोग हैं और कोई मेरे को बचाने नहीं आया तो मैं कैसे किसी को clean chit दे सकती हूँ 2. जब जैसे ही मैंने complaint पूरी की पूरी पार्टी को मेरे खिलाफ उतारा गया बार बार मेरा character assassination करा गया बार बार मेरा victim shaming करी गई edited videos जो आप कहते हैं जी source ही नहीं है उनको media में leak करा गया CCTV footage बता रहे हैं कि गायब करे गए वो चो आरोपी है उसको दुबारा crime scene पे बुलाया गया और फिर वो tamper करेगा evidence और नहीं करेगा वो कैसे बुलाया गया क्या वो खुद नहीं जा सकता था वो कैसे जा सकता है अगर कोई उसको अंदर ना आने दे तो ये CM house की बात कर रहे हैं और ये भी पता है कि दो महीने पेले उसका he's no longer the PS तो ऐसी थोड़ी ना आप जाके देख लीचे कोई भी जाके देख लीचे क्या CM house में कोई भी ऐसी कुछ सकता है मैं भी अंदर तक अगर drawing room तक गई तो मेरे को entry दी तभी तो मैं अंदर गई नहीं तो मुझे गेट पही रोग देते हैं मैं गेट से ही चली जाती पिर आपके बयान अलग-अलग क्यों थे कि CM ने पिटवाया you know the three things that you said CM और विभव ने पिटवाया विभव से पिटवाया गया विभव ने अकेले पीटा so जो first two calls है पहली बात तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं जब 112 नंबर पे call कर रही थी वो वहीं खाड़ा था मैं बहुत agitation और डर में थी कि मेरा phone खीचेगा और मुझे फिर पीटेगा तो उसमें मैंने उस समें बहुत agitation में और बहुत डर में and I was already in pain and trauma तो मैंने दो बातें बोली है मुझे नहीं पता कि वो एक बोली है दो बोली है मैं उसको लेकर I'm not very sure क्योंकि मुझे ऐसा लगा वो ही मेरे को लगता है मेरे को ऐसा लगा कि शाएद एक call मेरी लगी नी मैंने इसले दुबारा बोला but उस समें मैंने यही बोलने की कोशिश की कि Arvind जी ने बिभाव से मुझे पिटवाया क्योंकि उस समें मुझे यही उस वक्त I felt that but at the end of the day today I have filed a proper complaint and उसके उपर investigation अभी चल रही है और मैं अब इस पारे में कि मेरे को किस ने पिटवाया क्यों पिटवाया कब पिटवाया मैं अब इसके बारे में बात नहीं करूंगी because there is an investigation that is ongoing and I would like to participate in it What was the delay? You know, आप अपने घर गए और उसके बाद I mean you've worked with so many victims you know this that sometimes immediately नहीं complaint होता you feel alone or whatever the reason it took a lot of persuasion for you for people to get you to come out and speak about it What was that trigger कि आप बोले नहीं and what was the trigger जब आप बोले वो डिले क्यों हुआ जी मैं अर्विन जी के घर से निकल कर जब पुलिस टेशन पहुची Civil Lines Police Station तो वहाँ पे ऐसे चो के सामने मैं बहुत बुरी तरीके से रो रो री थी मैं फूट फूट के रो री थी और मैंने उन्हें सब बताया कि मेरे साथ क्या क्या हुआ पर उसी वक्त एक तो जो पेन और ट्रॉमा है वो सिंकिन कर रहा था उसी वक्त मेरे पास मीडिया के बहुत सारे कॉल्स आने लग गए जैसी मैंने मीडिया के कॉल्स देखे मैं घबरा गई क्योंकि मुझे इस बात की डर लगा की इलेक्शन का टाइम है and I don't want to politicize what happened to me so at that moment I decided that I will leave तो मैं घर गई उसके बाद पार्टी के वरिष्ट नेता मेरे घर आए मुझे बोला गया की पार्टी इसके उपर action लेगी सक्त से सक्त action लेगी क्योंकि उन्होंने मेरी हालत देखी they came inside your house? yes they did कितने लोग आय थे? थे कुछ लोग उस ताइम वो they had sympathy with you? they had because अगर आप देखें तो Sanjay Singh जी आय थे मेरे घर पे उन्होंने मेरा हाल देखा उन्होंने देखा कि जो लड़की एक fighter है हमेशा आज वो एक victim बन गई उन्होंने वो सब कुछ देखा मैं रो रही थी मैं pain में थी और मैं बार बार सब को बता रही थी कि मेरे साथ क्या हुआ उन्होंने मेरा हाल देखकर अर्विन जी के घर पे भी गए उन्होंने बिभव से भी बातचीत करी ऐसा उन्होंने मुझे बताया और उसके बाद सब कुछ देखकर अगले दिन उन्होंने एक press conference भी करी जिसमें उन्होंने ये बात मानी कि स्वाती इस देश में महिलाओं के लिए एक बहुत मुखर आवाज है और उसके साथ बहुत जादा मारपीट हुई और इसी लिए अर्विन जी संग्यान ले रहे हैं और अर्विन जी बिभव के खिलाफ आक्शन लेंगे ये press conference पूरे देश ने देखी है मुझे बोला गया कि आप complaint मत कीजिए हम अक्शन लेंगे पर अगले ही दिन हमने देखा कि किस तरीके से बिभव कुमार लकनव में इन लोगों के साथ दिखे मैं जब उस दिन जिस दिन मैंने complaint करी मैं जब उठी तो मैंने मेरे mind में सबसे पहले ये thought आया कि मैंने इतनी हजारों लड़कियों को लाखों लड़कियों को जब वो मेरे पास आती थी और इतने गिनावने crimes के साथ मेरे पास आती थी मैंने उन्हें हमेशा हिम्मत बढ़ाई और मैंने हमेशा ये बोला कि चाहे कुछ हो जाए, चाहे पूरी दुनिया तुमारे खिलाफ हो जाए, तुम लड़ो, और चाहे अकेले लड़ना पड़े, तुम लड़ो, तो मुझे जब मैं उठी, तो मुझे एक इतनी इतनी गलानी की फीलिंग हुई, कि मैंने इतनी महिलाओं को हिम्मत दी, और उन् नहीं है, जिसको अपाटी can brush it off under the carpet, तो इसलिए मैंने उस दिन complaint फाइल करी, और मेरे अंदर ये थौट बार बार आ रहा था, कि जो आदमी इतनी हिम्मत दिखा सकता है, कि वो CM के ड्रॉइंग रूम में, Member of Parliament को, Former Chairperson of Delhi Commission for Women को इतनी बुरी तरीके से पीट दे, तो वो एक आ and मैंने ये decide किया कि मैं fight करूँगी और मैं complaint करूँगी, मुझे बोला गया था कि अगर तुमने ये complaint फाइल कर दी, तो पूरी पार्टी तुम्हें अकेला कर देगी, मुझे बोला गया था कि पूरी पार्टी तुमको BJP का agent बना देगी, मुझे बोला गया था कि कोई मेरे स मैंने सारी महिलाओं को बोली है कि आप हमेशा सच के साथ खड़े हो आप सची सची कंपलेंट करो लेकिन आपके साथ अगर कुछ गलत हुआ है तो आप जरूर लड़ो तो आज मैं खुद कैसे नहीं लड़ सकती So there was only one thought in my mind and that is why I filed a formal complaint and जो उन लोगो ने मुझे डराया था और जो उन लोगो ने मुझे बोला था वो actually सच निकला क्योंकि जैसे ही मेरी complaint हुई उसके बाद all hell has broken loose in my life In what way? पूरी party को मेरे खिलाफ उतारा गया है हर दिन press conferences होती है हर दिन ये बोला जाता है कि मैं बीजेपी की agent हूँ मुझे एक बात बताईए मैं 9 साल से तो public life में हूँ उससे पहले मैं 2006 से काम कर रही हूँ लेकिन मैं back end पे काम करती थी मैं 2015 से तो सबके सामने काम कर रही हूँ मैंने कितने बड़े बड़े मुद्दे इस देश में बिना डरे उठाए है हर पार्टी जहाँ पे मुझे गलत लगा मैंने उसके खिलाफ action लिया है तो मैं आज BJP की agent बन गई जिस दिन तक मैंने complaint मी file करी उस दिन तक मैं lady singham थी मैं इस देश की सबसे महिलाओं में सबसे मुखर आवाज थी और जैसे ही मैंने एक ऐसे आदमी के खिलाफ complaint file करी जो पार्टी में बहुत ज्यादा रसूख रखता है जो सबका चहेता है उस आदमी के खिलाफ जैसे ही मैंने complaint file करी तो मैं BJP की agent बन गई ये बोला जा रहा है कि BJP ने मेरे को डराया कि मेरे खिलाफ जो case है उसमें वो पता नहीं क्या कर देंगे ऐसा तो महिला मंतरी बोल रही है आतिशी और आप ये देखिए कि वो case क्या है वो 2016 में मेरे खिलाफ case file किया गया है बिलकुल फरजी case है उस case में कोई merit नहीं है उसके बाद 2017 में चार्ट शीट भी हो गई है मैं कभी उस case में arrest भी नहीं हुई और मैं arrest हो भी नहीं सकती क्यों कि चार्ट शीट फाइल हो चुकी है उस case के हो जाने के बाद दो बार और मुझे टेन्योर दिल्ली महिला आयोक का दिया गया CM साहब द्वारा भी और LG साहब द्वारा भी तो ये बात तो बिलकुल clear है कि वो बिलकुल फरजी case है डेड़ साल पहले high court ने उस case में stay लगाया ह कि जब कोई पैसे का लेन देनी नहीं हुआ तो काहें का corruption तो जिस case में already high court stay दे चुका है उस case की वज़े से मैं डर जाओंगी मुझे लगता है पूरे देश को ये बात याद होगी कि जब पिछली बार पिछले साल मैं मनीपुर गई थी वहाँ पे बिलकुल war zone जैसे हालात थे मैं जब वहाँ पहुची गोली बारी इधर उधर सब जगा चल रही थी अकेली अपनी एक साथी अदिली महिलायों की मेंबर वंदना सिंग के साथ मैं वहाँ पहुची थी जब हम वहाँ पहुचे एक 47 लेके लोग गोम रहे थे गोलियां चल रही थी बिना security के बिना bulletproof jacket के बिना bulletproof गाडी के वहाँ पर तब तक Chief Minister भी नहीं पहुच पाए थे मैं हम लोग अकेले गए तो जो लड़की मरने से नहीं ड़ती वो एक फरजी केस से ड़ जाएगी किस तरीके के बाते की जारी है मेरे 9 साल के कारे काल में कितनी बार death threats मिले कितनी बार rape threats मिले मेरे को security पर फिर भी मैं लड़ती रही अकेले लड़ती रही और मैं डर जाओंगी Was Arvind Kejriwal with you in the sense that he supported you जब आप ऐसे लड़ती थी, do you feel let down your friends in the party, but a person with whom you have worked for almost two decades, do you feel that let down by him? 2006 में मैंने अपनी engineering खतम करी थी और मैं देश के लिए कुछ करना चाहती थी, मैं लोगों की सेवा करना चाहती थी मैं Arvind Kejriwal जी से मिली और 2006 से उनके साथ काम कर रही हूँ साथ साल तक मैं जुग्यों में रही हूँ और मैं जुगी में ही रहती थी, मैंने अपना घर भी छोड़ दिया था और मैं जहां रहती थी, वहाँ पे मैंने सुचना के अधिकार पे लड़ाई लड़ी राशन की लड़ाई लड़ी, महिलाओं के लिए लड़ाई लड़ी और जब India Against Corruption का movement हुआ तो उस पूरे movement में बहुत बड़े बड़े लोग जुड़े एक 23 member की core committee बनाई गई और उस core committee की youngest member मैं थी पूरा backend movement का मैं समालती थी कभी सामने भी नहीं आई, हमेशा पीछे से मैंने काम करा इतना संघर्ष करा है, उसके बाद दिली महिला आयोग में आई पूरे देश ने देखा है कि कैसे कितनी बार अपनी party से भी मैंने बहुत तीखे सवाल पूछे और मैंने काम करा, मैं ये संघर्ष के साथ आज मैं जहां पे हूँ वो बनी पर आज मैं बहुत आहत हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ जिन लोगों के साथ मैंने इतने साल काम किया उन्होंने जब मेरे को इतनी बुरी तरीके से पीटा गया तो मेरा साथ नहीं दिया मुझे अकेला कर दिया आज मैं पूरी तरीके से अकेली हूँ मेरे साथ कोई नहीं है क्योंकि 20 साल से मैं जिस party में काम कर रही हूं वही party में मेरे दोस्त भी है मेरे एक-एक दोस्त को call करके धमकाया जा रहा है कि अगर उसके साथ दिग गए अगर उसके साथ कोई उसके favor में tweet तक कर दिया तो तुमको छोडेंगे नहीं तो मैं पार्टी से निकाल दिया जाएगा तो पूरी तरीके से अखेला कर दिया मुझे और मेरे परिवार को इतने रिस्क पे डाला यहां तक हुआ कि मेरे जो मेरे पास कोई गाड़ी नहीं है लेकिन मेरे जो रेलेटिव्स हैं जिनके साथ रह रह रही हूं उनके पास गाड कराने तो उनकी गाड़ियों के डीटेल्स भी फ्लैश करे गए हद कर दी मेरे सारे दोस्तों को कॉल करकर के बोला जा रहा है इसकी कोई परसनल वीडियो दो इसकी कोई परसनल फोटो दो डांस करते वे वीडियो दो कुछ भी दो कुछ भी निकालो यूएस गई थी तो पूरे ट्रोल मेकनिजम को मेरे उपर छोड़ दिया गया है तो मैं इस वक्त बहुत ज़्यादा आहत हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ कि मैं आज इतनी लड़ाई लड़कर भी क्योंकि मैं सत्ता के सामने नहीं चुकी क्योंकि मैं ऐसी नहीं हूँ कि मुझे पावर और बाकी चीजों से चुप कर आया जा सके मैं सिर्फ अपने सच के लिए लड़ी तो आज मेरी यह हलत कर दी गई है कि मैं बस अखीली हूँ मेरे साथ कोई नहीं है